So hello my dear friends, my dear students, once again welcome all of you in the English classes. और आज की इंग्लिश की क्लास में मैं आप लोगों के लिए जो लेके आया हूँ क्लास 11th का हमारा जो बुक है वो है Snapshots, और Snapshots का फर्स्ट चैप्टर का फर्स्ट लेक्चर आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। हमारे चैप्टर का नाम है the summer of the beautiful white horse, और summer of the beautiful white horse जो है इससे हम लोग अपनी सेकंड चैप्टर जो है स्नैपशॉट जो है वो शुरू करने वाले हैं। ठीक है गाइस, तो summer of the beautiful white horse जो है ये एक इस तरह का चैप्टर है जिसमें बच्चों की, टीनेजर्स की जो मस्ती होती है ना, उस मस्ती को बताया गया है कि वो किस तरीके से एक क्राइटेरिया से बाहर निकल के, क्राइटेरिया क्या होता है कि जो करने के लिए कहा जाए वो करो, जो करने के लिए मना किया जाए वो नहीं करना चाहिए। इस तरह का एक क्राइटेरिया जो है हमेशा टीनेजर्स के सामने ड्रॉ किया जाता है। उससे बाहर निकल करके जब वो मस्ती करते हैं, आप लोग बहुत अच्छे से रिलेट कर पाओगे इस चैप्टर से, क्योंकि आप लोगों में से मोस्ट ऑफ the students वैसे ही होंगे जो करने के लिए मना किया जाए या जो करना सही नहीं हो वो तो पहले करना है, और जो करना चाहिए उसके बारे में देखेंगे, विचार करेंगे, अगर मन होगा तो करेंगे, मन नहीं होगा तो नहीं करेंगे। तो वही इस चैप्टर में है कि यहाँ पर दो भाई हैं जिनमें से एक जो है वो एक घोड़ा लेकर आ जाता है। अब वो चुरा कर लेकर आता है, थोड़े समय के लिए लाता है, वो जो भी है उसको हम इस चैप्टर में देखेंगे। ठीक है गाइस, तो किस तरीके से वो घोड़ा लेकर के आता है, किस तरीके से अपने कज़न ब्रदर के पास जाता है, उसके साथ मिलकर के किस तरीके से वो लोग हॉर्स राइडिंग को एंजॉय करते हैं, बीच में थोड़ी सी ट्रबल में भी फंसते हैं कि किस तरीके से वो घोड़ा जो है वो एक अपने घुड़सवार को गिरा करके ज़मीन पे और भाग जाता है, किस तरीके से वापस उसे पकड़ के लाते हैं। अब गांव वालों की या किसी की नज़र ना पड़ जाए जो उस घोड़े का मालिक है, किस तरीके से रात को उसको छुपाने लेके जाते हैं, और किस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जो है ये भी इस चैप्टर में हमें दिखाया गया है कि आप एक ऐसे घर से, आप एक ऐसे कबीले से बिलोंग करते हैं, आप एक ऐसे कबीले के सदस्य हैं जो अपनी ईमानदारी के लिए जाना जाता है, अपनी ऑनेस्टी के लिए जाना जाता है, और साथ ही साथ आप एक इस तरह का व्यवहार कर देते हैं या इस तरह का कोई काम कर देते हैं जो कि आपके कबीले की प्रेस्टीज के लिए, उनकी इज्जत के लिए अच्छी बात नहीं है। और इसमें भी एक हमें फ़नी कैरेक्टर देखने को मिलेगा, उसके अंकल देखने को मिलेंगे। ठीक है, हमेशा गुस्से में रहने वाले गुस्सैल अंकल जो हैं वो भी यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। तो इस तरह का एक ओवरव्यू है पूरा इस स्टोरी का कि इस स्टोरी में हम क्या चीज़ें बेसिकली देखने वाले हैं। कई स्टूडेंट्स कई बार कहते हैं कि सर समरी पहले बता दीजिए कीजिए, पहले पूरे चैप्टर की समरी बता दिया कीजिए कि सर इस चैप्टर में ये होने वाला है, ये होने वाला है, ये होने वाला है, ये होने वाला है। मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लगता है कि समरी एक ऐसी चीज़ है जो चैप्टर के लास्ट में अगर हम देखें तो फिर भी फ़ायदेमंद हो सकती है। चैप्टर की स्टार्टिंग में देखने में क्या है कि उस चैप्टर में जो भी एलिमेंट्स ऑफ सरप्राइज हैं, यानी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें आश्चर्यचकित कर सकती हैं या जिससे हम उस स्टोरी में और ज़्यादा इंटरेस्ट लें, वो पहले ही ख़त्म हो जाता है। तो कभी भी स्टोरी वगैरह या ऐसी कोई चीज़ पढ़े ना तो उसके बारे में इंट्रोडक्शन देखना अच्छी बात होती है, लेकिन समरी देखना मुझे थोड़ा सा ऐसा लगता है कि उससे जो इंटरेस्ट डेवलप हो सकता है आपकी स्टोरी का वो नहीं हो पाता। बेटा सीधी सी बात है, पिक्चर शुरू होने से पहले ट्रेलर देखा जाता है, ठीक है, समरी नहीं देखी जाती है। ट्रेलर देखते हैं तो स्टोरी में इंटरेस्ट डेवलप होता है, लेकिन अगर पहले ही स्टोरी आपको पूरी बता दी जाए तो आप जाओगे क्या वो मूवी देखने? और चले भी गए तो कोई इंटरेस्ट आएगा क्या उस मूवी में? नहीं आएगा ना। अब मेरे पास यहाँ पे सारी चीज़ें विजुअलाइज करने के लिए तो है नहीं जैसे मूवीज़ में होती है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे क्या कोशिश करते हैं कि थोड़ा सा हमें एक आइडिया हो कि किस बारे में है चैप्टर। इंट्रोडक्शन को हम लोग ज़रूर डिस्कस करते हैं, उसके बाद में हम लोग पूरे चैप्टर को अच्छे से डिटेल में देखते हैं ताकि उसकी स्मॉलेस्ट टू स्मॉलेस्ट ब्यूटी जो है उसे भी हम लोग एंजॉय कर सकें, ठीक है guys. So let's start our chapter without any further delay. तो हमारा चैप्टर कहाँ से शुरू होता है? One day back there in the good old days when I was nine and the world was full of every imaginable kind of magnificence and life was still a delightful and mysterious dream. यानी कि ये एक ऐसे दिन की बात है पुराने उस समय में, यानी कि जो ऑथर है, लेखक जो है, हम उसी के बचपन का एक्सपीरियंस यहाँ पर देखने वाले हैं। वो खुद के ही एक तरह का बचपन का एक्सपीरियंस यहाँ पे हमारे साथ में Share करेगा। एक दिन की बात है, there in good old days, उन पुराने और अच्छे दिनों में, व्हेन आई वाज नाइन, जब मैं नौ साल का था, एंड द वर्ल्ड वॉज, और ये संसार जो है ये पूरी की पूरी तरह full of every imaginable kind of thing, यानी कि ये संसार जो है हर कल्पनीय चीज से भरा हुआ था, यानी कि हर उस चीज से भरा हुआ था जिसकी मैं कल्पना कर सकता था नौ वर्ष की आयु में। काइंड ऑफ मैग्निफिशेंस, मैग्निफिशेंस यानी शानदार, लाजवाब, या कई बार एक शब्द कहा जाता है इसके लिए जादुई। जादुई मतलब बच्चों के लिए क्या होता है, नौ साल के बच्चे के लिए कोई भी नई चीज़ आएगी, पहली बार वो अगर ट्रेन देखेगा या कोई भी ऐसी चीज़ देखेगा तो उसके लिए वो क्या होगा, अरे यार ये तो कैसा जादू की तरह है, शानदार है, अच्छी चीज़ है। And life was still a delightful, और जीवन जो है अभी भी डिलाइटफुल यानी आनंद से भरा हुआ था, एंड मिस्टीरियस ड्रीम, और रहस्यमयी विचारों से या रहस्यमयी सपनों से भरा हुआ था। माय कजन मुराद, मेरा जो कजन है जिसका नाम था Murad, who was considered crazy by everybody, जिसे कि कंसीडर किया जाता था यानी जिसे कि माना जाता था एक पागल। क्रेजी मतलब पागल, पागल मतलब ऐसा साइकोलॉजिकल पागल नहीं, ऐसा बच्चा जो बहुत ही ज़्यादा टीन एज में बहुत ही ज़्यादा शैतानी करता हो, बदमाशी करता हो, जो उसका मन पड़े वो करे।
उन्मादी किस्म का, बाय एवरीबडी, सभी के द्वारा उसे ऐसा माना जाता था। Who knew him except me, जो भी उसे जानता था मेरे अलावा। एक्सेप्ट का मतलब होता है के अतिरिक्त या के अलावा। Come to my house at four in the morning, वो सुबह सुबह चार बजे मेरे घर आया। And woke me up tapping on the window of my room, और उसने मेरे कमरे की जो खिड़की थी उस खिड़की को खटखटा करके, उस खिड़की को बजा करके और मुझे उठा दिया। कितने बजे उठा दिया? टैपिंग का मतलब होता है थपथपाना, विंडो ऑफ my room, मेरे कमरे की खिड़की को, और मुझे सुबह चार बजे ही उसने आकर के उठा दिया। आगे क्या हुआ? आराम, he said, उसने मुझे आवाज़ लगाई, आराम, आवाज़ लगाते हुए कहते हुए उसने कहा, I jumped out of bed, और मैं अचानक से, जैसे नींद में एकदम से घबरा जाते हैं ना कि इतनी आधी रात को कौन बुला रहा है, क्योंकि चार बजे तो नॉर्मल जो लोग सुबह जल्दी नहीं उठते हैं उनके लिए चार बजे तो आधी रात का समय होता है। तो I jumped out of my bed and looked out of the window, तो मैं अचानक से कूद करके या फिर उछल करके अपने बिस्तर से नीचे उतरा और मैंने खिड़की के बाहर देखा। I couldn't believe what I saw, और जो मैंने देखा मैं उस पर विश्वास नहीं कर सकता था, या मुझे अपनी आंखों पर विश्वास भरोसा नहीं हो रहा था। Is it wasn't morning yet, अभी ठीक से सुबह भी नहीं हुई थी, यानी कि सूर्योदय अभी नहीं हुआ था। बट इट वॉज समर, लेकिन ये ग्रीष्म काल का, गर्मियों का समय था। एंड विथ डे ब्रेक, और सुबह की शुरुआत के साथ ही, not many minutes around the corner of the world it was light, यानी कि दुनिया के बहुत सारे अन्य ऐसे कोने होंगे जहां अभी तक सूर्योदय नहीं हुआ होगा, सुबह नहीं हुई होगी, सूर्य उदय नहीं हुआ होगा, लेकिन it was light enough for me to know I wasn't dreaming, लेकिन इतना उजाला था, यानी सूरज तो नहीं उगा था, सूरज उगने से पहले जो एक रोशनी फैलती है, डे ब्रेक जिसे कहा जाता है, यानी कि सुबह के होने का आभास जहां से शुरू होता है, वो समय आ गया था। और दुनिया के बहुत सारे कोनों में अभी तक इस तरह का डे ब्रेक नहीं हुआ था, यानी इस तरह का भी सुबह का माहौल तैयार नहीं हुआ था, लेकिन इतनी रोशनी थी, इतनी लाइट थी, इनफ फॉर मी, मेरे लिए, टू नो, इतना जानने के लिए, आई वॉजेंट ड्रीमिंग, कि मैं सपना नहीं देख रहा हूं। अब यहाँ पर क्या हुआ, तो यहाँ पर मुराद आता है अपने भाई के घर के यहाँ पर, उसके कमरे की जो खिड़की है उसे खटखटाता है, खटखटाकर उसे उठाता है। यहाँ पर आराम जो है उसका ब्रदर है, जिसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम सभी चीज़ें देखने वाले हैं। और यहाँ पर आराम क्या है, उछल करके एकदम से बेड के बाहर आता है और आकर के खिड़की खोल करके देखता है, और देखने पर उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता। अभी तक सुबह नहीं हुई है, सूर्योदय नहीं हुआ है, लेकिन डे ब्रेक हो चुका है। सूरज उगने से पहले जो उजाला दिखाई देता है वो उजाला अभी तक देखा जा सकता है। दुनिया के बहुत सारे कोनों में शायद अभी तक ऐसा उजाला भी नहीं हुआ होगा, लेकिन इतनी रोशनी थी जिसे देख करके वो अपने आप से कह सकता है कि भैया वो सपना नहीं देख रहा था। ठीक है, यानी कि बात जो भी हो रहा है उसके साथ वो सब वास्तविकता में हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट आता है my cousin Murad was sitting on a beautiful white horse. और मेरा कजन मुराद जो है वो एक खूबसूरत और सफेद घोड़े पर बैठा हुआ था। I stuck my head out, मैंने अपना सर जो है वो खिड़की से बाहर निकाला, यानी खिड़की से बाहर झांक करके मैंने और देखा, out of the window and rubbed my eyes, और मैंने अपनी आंखों को मसला, यानी कि वापस से आंखों को मसल के देखा कि मैं सपना देख रहा हूं या ये वास्तविकता में एक सफेद घोड़े पर बैठा हुआ है। यस, हाँ, he said in Armenian it's a horse. उसने आर्मेनियन भाषा यानी अर्मेनिया की जो भाषा है उस भाषा में उसने कहा इट्स अ हॉर्स, ये एक घोड़ा है। यू आर नॉट ड्रीमिंग, तुम सपना नहीं देख रहे हो, वास्तविकता में तुम्हारे सामने क्या खड़ा है, एक घोड़ा खड़ा है। Make it quick if you want to ride, जल्दी करो, फटाफट आ जाओ अगर तुम्हें इस पर राइड लेनी है तो, अगर तुम्हें घुड़सवारी करनी है तो। ठीक है, अब देखो गाइस, हमेशा ध्यान रखना हॉर्स के लिए हमेशा क्या वर्ड आता है, हॉर्स राइडिंग आता है। ठीक है, तो कोई भी ऐसी चीज जिस पर आप यात्रा करने वाले हो या जिसे आप चलाने वाले हो और उस पर आप एक घोड़े की तरह बैठते हो, क्रॉस लेग बैठते हो, उसके लिए हमेशा राइड आता है। लेकिन अगर किसी चीज़ के अंदर बैठ करके आप उसे चलाने वाले हैं तो उसके लिए राइड ना आकर के ड्राइव आता है। जैसे कि अगर आप बाइक की बात करेंगे तो आप कभी भी ये नहीं कहेंगे I am driving a bike, आप हमेशा क्या कहेंगे, riding a bike, riding a bicycle, riding a camel, riding a horse. ठीक है, बात समझ में आई? जिस पे भी आप क्रॉस लेग बैठेंगे और जिसमें भी अंदर बैठेंगे, जैसे कि जीप हो गया, कार हो गया, टैक्सी हो गया, तो इनके लिए आप किसका यूज करेंगे, ड्राइविंग का, कि I am driving a car. तो जब भी ड्राइव कहा जाता है तो वो कार के सेंस में होगा, और जब भी राइड कहा जाएगा तो वो बाईसाइकिल, मोटर बाइक या फिर आप कह सकते हैं बाइक के सेंस में हो सकता है, हॉर्स के सेंस में हो सकता है, कैमल के सेंस में हो सकता है, और भी बहुत सारी चीज़ें जिनकी सवारी की जाती है उस सेंस में यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे उसने क्या कहा, मेक इट क्विक, जल्दी करो, if you want to ride, अगर तुम घुड़सवारी करना चाहते हो तो, घोड़े की सवारी अगर तुम करना चाहते हो तो फटाफट आ जाओ। आई न्यू, मैं जानता था, my cousin Murad enjoyed being alive more than anybody else who had ever fallen into the world by mistake. यानी कि यहाँ पे क्या कह रहा है कि मेरा भाई जो है, मेरा कजिन जो है, मुराद जो है, उसे जीवंत जीवंत जीवन जीना, यानी कि ऐसा जीवन जीना जो फुल ऑफ लाइफ हो, ठीक है ना, एंजॉयड बीइंग अलाइव, यानी वो जीवित रहना बहुत ज़्यादा एंजॉय करता था। जीवित रहना एंजॉय करने का मतलब ये है कि गर्मजोशी से जीवन जीना, ऐसा बोरिंग वाली लाइफ नहीं जीनी कि सुबह उठ गए, स्कूल चले गए, आ गए, सो गए, खा लिया, पढ़ लिए, फिर सो गए, ऐसा नहीं। कुछ ना कुछ दिन भर में ऐसी कहते हैं ना कारस्तानी करनी है जिससे उसे लगे कि हाँ life is full of enjoyment, more than anybody else who had ever fallen into the world by mistake. किसी भी उस व्यक्ति से ज़्यादा जो गलती से इंसान के रूप में इस दुनिया में जन्म ले चुका है। यानी कि उसका क्या मानना था कि ये इंसान है नहीं, ये गलती से ही इंसान बन के पैदा हुआ है और इंसानों में भी ऐसा इंसान है जो कि अपनी लाइफ को फुल ऑफ एंजॉयमेंट के साथ जीना चाहता है। But this was more than even I could believe. लेकिन आज इसने जो किया है, ये घोड़ा लेके जो आ गया है वाइट कलर का किसी का, ये इसने मैं जितना सोच सकता था, कल्पना कर सकता था, उससे भी बहुत बढ़कर इसने आगे के कदम उठाना शुरू कर दिया है। यानी कि अब इसकी बदमाशियां जो है वो और ज़्यादा बढ़ने लग गई है। But this was more than even, लेकिन ये उससे भी ज़्यादा है, I could believe, जितना मैं इस पर विश्वास कर सकता था कि चलो ठीक है भाई, मेरा भाई है, मुराद है, इतनी बदमाशी तो कर सकता है, लेकिन अब इसकी बदमाशी जो है वो एक हद से भी आगे बढ़ रही थी। इन द फर्स्ट प्लेस, सबसे पहली बात, my earliest memories had been memories of horses and my first longings had been longings to ride. यानी कि सबसे पहली बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरी सबसे अर्लीएस्ट, सबसे पुरानी या सबसे पसंदीदा जो यादें हैं वो यादें हैं घोड़ों की। यानी कि मुझे अपनी मेमोरीज में, मुझे अपनी यादों में सबसे प्रिय याद कौन सी है, तो घोड़ों के बारे में। दूसरी बात कि फर्स्ट लॉन्गिंग, यानी मेरी पहली इच्छा जो होती है घोड़ों को देख करके, या पहला काम जो मैं करना चाहता हूँ, had been longings to ride. और मेरी पहली इच्छाओं में से, या मेरी पहली इच्छाओं में से ये इच्छा सबसे ज़्यादा प्रबल है कि मुझे उस घोड़े की सवारी करनी है, घुड़सवारी करनी है। इस पूरे पैराग्राफ का हम सीधा सीधा ये मतलब निकाल सकते हैं कि मुझे सबसे ज़्यादा घोड़े पसंद है और घोड़ों की बात आते ही मेरे दिमाग में सबसे पहली चीज़ आती है कि मुझे घुड़सवारी करनी है, मुझे इसकी राइडिंग करनी है। तो हॉर्स राइडिंग के लिए वो अपना पैशन बता रहा है कि मुझे हॉर्स राइडिंग बहुत ज़्यादा पसंद है। This was the wonderful part, और ये सबसे लाजवाब हिस्सा है घुड़सवारी का, यानी घोड़ों के बारे में कि उनकी सवारी की जा सकती है। इन द सेकंड प्लेस, और दूसरी बात, वी वर पुअर, हम बहुत ही गरीब थे।
This was the part that wouldn't permit me to believe what I saw, और यही वो दूसरा हिस्सा था जो मुझे विश्वास नहीं होने दे रहा था, विश्वास नहीं करने दे रहा था जो मैं देख रहा था। यानी मेरी आंखों के सामने क्या था, एक घोड़ा था, मुराद बैठा है, मेरे को कह रहा है आ जाओ चलो घुड़सवारी पे चलते हैं, लेकिन क्योंकि हम गरीब थे और हमारे पास घोड़ा नहीं हो सकता इसलिए मैं इस पर विश्वास नहीं कर पा रहा था। We were poor, हम गरीब थे। We had no money, हमारे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं थे। Our whole tribe, हमारा पूरा का पूरा जो कबीला है, वॉज पॉवर्टी स्ट्रिकन, वो गरीबी से ग्रस्त या गरीबी से सताया हुआ था, गरीबी से आक्रांत था। Every branch of the Garoghlanian, जो कि एक अमरीकी, अमेरिकी कबीले का नाम है, फैमिली, यानी कि गैरोग्लानियन जो है उसकी कोई भी शाखा हो, इस कबीले के कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी निवासी हो, कोई भी इसके इनहेबिटेंट हो, तो उसकी किसी भी शाखा के व्यक्ति जो हैं, family was living in most amazing and comical poverty in the world, यानी कि इस पूरे संसार में देखा जाए तो इस कबीले के जो लोग हैं, इस कबीले के परिवार के जो सदस्य हैं, वो बहुत ही शानदार और यानी कि अत्यधिक और कॉमिकल यानी हास्यास्पद रूप से पोवर्टी यानी गरीबी में रहने वाले थे। कुल मिलाकर के यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है कि गैरोग्लानियन जो है ये एक कबीला है, अमेरिकी कबीला है, इसके जितने भी सदस्य हैं, इस परिवार में जितने भी सदस्य हैं वो बहुत ही ज़्यादा अत्यधिक और हास्यास्पद, हास्यास्पद का मतलब क्या हो गया, इतनी गरीबी में रहते हैं कि उन्हें देख करके हंसी आ जाए, है ना। हालांकि ये अपने खुद के बारे में कह रहा है तो कहा जा सकता है, लेकिन जनरली गरीबी या इन चीज़ों को देख करके नॉर्मल लोगों को हंसी नहीं आती है, ठीक है। तो most amazing and comical poverty in the world, यानी संसार में देखे जाने वाली सबसे ज़्यादा, अमेजिंग का मतलब क्या है, अत्यधिक, और कॉमिकल का मतलब है हास्यास्पद गरीबी में ये लोग अपना जीवन जी रहे थे, इनके पास बिल्कुल भी पैसे नहीं थे। Nobody could understand where we ever got money enough to keep us with food in our bellies. कोई भी ये नहीं समझ सकता था where we ever got money, कि कहां से हमें कभी भी अगर पैसा मिलता था, इनफ टू कीप अस, इतना पैसा, इतना पर्याप्त पैसा कि हम अपने पेटों में, बेलीज का मतलब क्या है, पेट में खाना भरकर सो सकें। Not even the old man of the family, बल्कि हमारे परिवार का जो सबसे बड़ा सदस्य होता है, है ना, जिसे मुखिया कहा जा सकता है कबीले का, तो वो व्यक्ति भी पेट भरकर खाना नहीं खा सकता, यानी कि फूड बेलीज जो है, यानी कि फूड इन आर बेलीज वाली सिचुएशन को कंटेन नहीं कर पा रहा है या उसे निभा नहीं पा रहा है, यानी कि इतनी गरीबी है कि पेट भरकर खाना भी नहीं खा सकते। Most, most important of all, इन सभी में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है दो, जबकि we were famous for our honesty, हम अपनी ईमानदारी के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध थे। We had been famous for our honesty for something like 11 centuries. और हम लोग कितने समय से फेमस थे, तो अगर हमारे, हम कितना फेमस थे अगर इस बारे में बात करना चाहें तो हम 11 सेंचुरीज यानी 1100 साल से, एक सेंचुरी में 100 साल होते हैं तो 11 सेंचुरीज में कितने हो गए, 1100 साल, यानी 11 शताब्दियों से हम लोग फेमस थे अपनी ईमानदारी के लिए, अपनी ऑनेस्टी के लिए। Even when we had been the wealthiest family in what we like to think was the world, भले ही इवन when, बल्कि उस समय भी, we had been the wealthiest family, यानी कि हमारे जो परिवार थे वो बहुत ही ज़्यादा समृद्ध परिवार थे। इन what we like, जैसा कि हम देखते हैं, to think was the world, जैसा कि ये पूरा संसार था, यानी कि संसार की तरह, संसार के सा-, सामान्य या आम लोगों की तरह हम भी एक समय समृद्ध लोगों में से थे जो खाना पीना करके अपना पेट भर के आराम से सो सकते थे। वी वर प्राउड फर्स्ट, यानी कि हमारे पास पैसा हो चाहे नहीं, नहीं हो, गर्व हमारे लिए सबसे पहली चीज़ है या आत्मसम्मान हमारे लिए पहली चीज़ है। ऑनेस्ट नेक्स्ट, यानी कि गर्व हमारे लिए पहली चीज़ है फर्स्ट, और दूसरी चीज़ हमारे लिए क्या है, ऑनेस्ट, यानी कि ईमानदारी है। And after that we believed in right and wrong, और उसके बाद में हम जाकर के सही या गलत का विचार करते हैं। यानी कि हमारे कबीले की परंपरा कुछ ऐसी है कि सबसे पहले हमारे लिए गर्व आता है, उसके बाद में हमारे लिए ऑनेस्ट यानी कि ईमानदारी आती है, उसके बाद बाकी के सही और गलत का हम लोग विचार करते हैं। None of us would take advantage of anybody in the world, let alone steal. हम में से कोई भी ऐसा नहीं है जो इस संसार के किसी भी व्यक्ति का फायदा उठाने की कोशिश करे, गलत तरीके से उससे लाभ कमाने की कोशिश करे। आप चोरी को तो छोड़ ही दो, यानी कि चोरी करना तो आप भूल ही जाओ कि हमारे प-, कबीले में से कोई चोरी कर सकता है। हम लोग ऐसे लोग हैं जो इस संसार में किसी दूसरे व्यक्ति का गलत तरीके से फायदा या गलत तरीके से लाभ भी नहीं उठाते हैं। कॉन्सिक्वेंटली, और उसी के परिणाम स्वरूप, even though I could see the horse, even though परिणाम स्वरूप अब जो सामने स्थिति है, even though I could see the horse, जबकि मैं घोड़ा अपने सामने देख सकता था, सो मैग्निफिसेंट यानी कि बहुत ही लाजवाब, बहुत ही शानदार घोड़ा, Even though I could smell it, बल्कि मैं उसको महसूस भी कर सकता था। अब स्मेल का मतलब आप यहाँ तो मत बोलो कि सूंघ सकता था, अजीब हो जाएगा, है ना। तो स्मेल इट का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ का एहसास हो पाना, किसी चीज़ को महसूस कर पाना। सो लवली, बहुत ही प्यारा सा घोड़ा। इवन दो, भले ही, I could hear it, मैं इसे इसका हिनहिनाना सुन भी सकता था। इट ब्रीदिंग, इसका सांस लेना। सो एक्साइटिंग, बहुत ही ज़्यादा उत्तेजित करने वाला या उत्तेजना पैदा करने वाला, यानी कि उसको घोड़े के दृश्य को देख करके उसके मन में बहुत ज़्यादा उत्तेजना पैदा हो रही थी कि फटाफट से बाहर निकलो और इसकी राइडिंग मुझे करनी चाहिए और मैं अभी के अभी इसकी राइडिंग करना चाहता हूँ। I could not believe the horse had anything to do with my cousin Murad और विथ मी। मैं इस बात पर विश्वास नहीं कर पा रहा था कि इस घोड़े का मेरे कज़न मुराद से या मुझसे किसी भी तरह का कोई लेना देना हो सकता है। यानी कि ना तो ये मेरा हो सकता है घोड़ा कि ये मेरे को लाके दे रहा हो कि भाई तेरा घोड़ा पकड़, ना मुराद ऐसा कुछ है कि भाई उसके पास खुद का अपना एक घोड़ा हो, ठीक है। तो मैं इस बात पे विश्वास नहीं कर पा रहा था कि मुझसे या मुराद से इस घोड़े का क्या लेना देना है। और with any of other members of our family, ना ही हमारे परिवार के किसी अन्य सदस्य का इस घोड़े से कोई लेना देना था। अस्लीप और अवेक, चाहे सपने में हो चाहे जागते हुए हो, यानी कि सपने में भी हमारा इससे कोई लेना देना नहीं था, जागते हुए तो बात छोड़ ही दो। Because I knew my cousin Murad couldn't have bought the horse, क्योंकि मैं जानता था कि मेरा कजन जो है मुराद वो कितना ही सक्षम हो लेकिन एक घोड़ा खरीद ले इतना सक्षम तो वो भी नहीं है। तो उसने Murad couldn't have bought the horse, Murad जो है उसने घोड़ा नहीं खरीदा होगा या नहीं खरीद सकता। And if he couldn't have bought it he must have stolen it, और अगर उसने इसे नहीं खरीदा होगा इस घोड़े को तो निश्चित तौर पे क्या होगा, he must have stolen it, उसने निश्चित तौर पर इस घोड़े को किसी से चुराया होगा। And I refused to believe he had stolen it, और मैंने इस बात पर विश्वास करने से मना कर दिया या मेरा मन जो है इस बात पर विश्वास करने को तैयार नहीं था कि मेरे भाई ने इस घोड़े को चुराया है, ठीक है। क्योंकि उसने अपने कबीले का भी पूरा का पूरा वृत्तांत दिया है कि हमारे कबीले में ऑनेस्टी के लिए 1100 साल से पूरा संसार हमें जानता है, हमारे लिए पहले आत्मसम्मान या गर्व की बात आती है, उसके बाद में ऑनेस्टी की बात आती है, फिर हम सही या गलत देखते हैं। यानी कि हमारे कबीले में ऑनेस्टी, ईमानदारी जो है वो सबसे बड़ा पहलू है। तो इसलिए वो क्या कहता है, I refuse to believe he had stolen it, कि इसके, इसका है भी नहीं, इसने खरीदा भी नहीं। अब इसका नहीं है, इसने खरीदा नहीं तो इसने चुराया है, लेकिन मेरा मन ये बात मानने को तैयार नहीं है कि इसने ये घोड़ा चुराया होगा। तो यहाँ क्या कहता है, आई रिफ्यूज टू बिलीव, यानी कि मैं इस बात पर विश्वास नहीं कर सकता, ही हैड स्टोलन it, कि उसने इस घोड़े को चुराया है। No member of the Garoghlanian family could be a thief, कोई भी सदस्य जो है गैरोग्लानियन फैमिली का, अमरीकी कबीले का नाम है, इसका कोई हिंदी अर्थ नहीं होगा, ठीक है, तो कोई भी सदस्य जो है गैरोग्लानियन फैमिली का वो एक चोर नहीं हो सकता, क्योंकि जब पूरा का पूरा कबीला उसकी ईमानदारी के लिए जाना जाता है तो वह चोर नहीं हो सकता। I stared first at my cousin and then at the horse, मैं बार-बार घूर घूर के या बहुत ध्यान से मैं देख रहा था, पहले मेरे कजन की ओर देखता, उसके बाद घोड़े की ओर, फिर से कजन की ओर, फिर से घोड़े की ओर। There was a pious stillness and humour in each of them which on the one hand delighted me, on the other hand frightened me. यानी कि वहां पर एक बहुत ही शांत पवित्र किस्म की बिल्कुल चुपचाप वाली स्टिलनेस थी, यानी कि शांति थी, स्थिरता थी, खामोशी थी। And humour in each of them, और उनमें से प्रत्येक चीज में एक हास्य की स्थिति उत्पन्न हो रही थी। Which on the one hand delighted me, यानी कि उसे देख करके मुझे बहुत खुशी भी हो रही थी। सुबह सुबह का समय है, मुराद आ गया, घोड़ा ले आया, मेरे को बुलाने आया, ले चल राइडिंग करने चलते हैं। तो हंसी भी आ रही है, ह्यूमर भी आ रहा है, खुशी भी हो रही है। और दूसरी तरफ on the other hand frightened me, और दूसरी तरफ मैं इस चीज को देख करके डर भी रहा था, भयभीत भी हो रहा था। अब डर क्यों रहा है या भयभीत क्या हो रहा है? जब डिलाइट हो रहा था तब तो घुड़सवारी के लिए सोच रहा था, लेकिन वो ये सोच करके डरा हुआ था कि अगर ये चोरी का घोड़ा है या अगर मुराद इसे चुरा कर लाया है तो भैया बहुत बुरी स्थिति होने वाली है, क्योंकि ऑनेस्टी हमारे खानदान के लिए, हमारे कबीले के लिए सबसे पहली चीज है। तो इस चीज को लेकर के वो डरा हुआ भी था। मुराद, I said, मैंने कहा Murad, where did you steal this horse, तुमने ये घोड़ा कहाँ से चुराया है, यानी कि कहाँ से लाए, कहाँ से तुम्हारे पास आया, कुछ नहीं। वो अपनी ही उधेड़बुन में इतना ज-, अ, खो चुका है या अपनी ही अप-, उधेड़बुन में इतना ज्यादा कंफ्यूज हो चुका है कि उसने सीधा ही पूछ लिया कि भैया तुमने ये कहाँ से चुराया। Leap out of the window he said, if you want to ride, छलांग लगाते हुए, ऑफ द विंडो, उस विंडो के पास से, ही सेड, उसने कहा, if you want to ride, क्या तुम घुड़सवारी करना चाहते हो। तो प्रश्न क्या था, कहाँ से चुरा के लाए, उत्तर क्या है, क्या तुम इसकी सवारी करना चाहते हो। It was true ये सच है फिर, यानी कि तुमसे मैंने कुछ सवाल पूछा लेकिन तुमने सवाल का जवाब ना देकर के कोई और बात कही, इसका मतलब ये बात सच है। क्या बात सच है? कि तुम इसे चुरा कर लाए हो। It was true then he had stolen the horse, कि उसने वो घोड़ा चुराया था। There was no question about it, इसके बारे में अब और कोई प्रश्न या अब और कोई शंका नहीं था। क्वेश्चन का मतलब यहाँ क्या है, अब इस बारे में कोई शक नहीं था, शंका नहीं थी। He had come to invite me to ride और not as I choose, और वो मेरे पास केवल मुझे इनवाइट करने के लिए आया था कि क्या मैं उसके साथ घुड़सवारी करना चाहता हूँ या नहीं करना चाहता। एज I choose का मतलब होता है जैसा भी मैं चयन करूं, मैं चाहूं तो उसके साथ घुड़सवारी करने जा भी सकता हूं, मैं ना चाहूं तो ना भी जाऊं। यानी कि अब पूरी की पूरी चॉइस किसकी है, पूरी की पूरी चॉइस आपके ऑथर की है, जो आराम है उसकी सारी की सारी चॉइस है कि वो चाहे तो घुड़सवारी करने जाए, वो ना चाहे तो ना जाए। वेल खैर, it seem to me stealing a horse for a ride was not the same thing as stealing something else such as money. अब क्या होता है, मैंने क्या कहा था आपको जब इंट्रोडक्शन पढ़ रहे थे, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आपको यहां देखने को मिलेगा। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है कि जब हमारी दो रुचियां हों और दोनों रुचियों के अंदर बीच में विवाद की स्थिति बन जाए। अब यहां पर आराम जो है उसके सामने दो स्थिति है। घोड़ा चोरी का है और चोरी उनके परिवार में चलती नहीं है, तो ऐसी स्थिति में वो इस बात को स्पष्ट तौर पर मान ले कि चुरा कर लाया है, और ऑनेस्टी हमारी कबीले में सबसे मेजर चीज़ मानी जाती है। चोरी के घोड़े का मैं इस्तेमाल नहीं करूंगा, मैं घूमने साथ में नहीं जाऊंगा, मुझे हॉर्स राइड नहीं करना, सीधी सीधी बात। अब दूसरी बात क्या है, उसके लिए उसकी जीवन में सबसे पसंदीदा चीज़ है, सबसे पहली चीज़ घोड़े। दूसरी चीज़, अगर घुड़सवारी करने को उसे मिल जाए तो उसे सबसे अच्छा महसूस होगा या उसे बहुत ज़्यादा इस बात की प्रसन्नता होगी। अब उसके सामने दो रास्ते हैं, ठीक है। अब जब हमारे सामने भी जनरली ऐसी सिचुएशन आती है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आता है, परसों पेपर है यार, आज घर जाते ही पढ़ाई करूंगा, आज घर जाते ही बस स्कूल से बस फ्री हो जाऊं, जैसे ही घर पहुंचूंगा आज तो घर पहुंचते ही बस फोड़ डालूंगा, आग लगा दूंगा आज तो। स्कूल से बाहर निकल ही रहे, निकलते निकलते किसी दोस्त ने बोला चल रहा है क्या, गिल्ली डंडा खेलने जा रहे हैं, बीस बीस रुपए की शर्त है, बाद में नाश्ता करने चलेंगे। <laughs> अब आ गया कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, घर जाऊं पढ़ाई करूं क्योंकि परसों पेपर है, या फिर गिल्ली डंडा खेलने जाऊं। कितने सारे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट से टीनेजर्स जो हैं, आप लोगों जैसे स्टूडेंट्स जो हैं, वो हमेशा घिरे रहते हैं। और फिर क्या करते हैं, वो वही करते हैं जो आराम कर रहा है। नौ साल का जो बच्चा कर रहा है, आप लोग भी वही करते हो, खुद को मना लेते हो कि अरे यार अभी तो छः सात घंटे तो स्कूल से निकले ही हैं, अभी तो पढ़ ही रहे थे ना, छह सात घंटे तो पढ़ ही रहे थे स्कूल में, एक काम करते हैं एक दो घंटा खेलने चल जाते हैं, थोड़ा माइंड भी फ्रेश हो जाएगा, फिर शाम को अच्छे से बैठ के पढ़ लेंगे, तो पढ़ाई में और ज़्यादा मन लगेगा। ऐसे क्या करते हैं, खुद को राजी कर लेते हैं दूसरा काम करने के लिए जो नहीं करना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर आराम के साथ भी यही हो रहा है कि मुझे ऐसा लगता है कि एक घोड़ा चुराना केवल राइड करने के लिए, हमेशा अपने पास रखने के लिए नहीं, केवल घुड़सवारी करने के लिए घोड़ा चुराना थोड़ी सी अलग बात है, वो चोरी नहीं है। Was not the same thing, यानी कि वो बिल्कुल सेम चीज नहीं है जैसे कि कुछ और चुराना। यानी कि अगर मैं किसी की बॉक्स चुरा लेता हूँ, किसी का पेन चुरा लेता हूँ, या मैं किसी का पैसा चुरा लेता हूँ, तो वो तो अलग चीज़ है। लेकिन अगर कोई है नहीं डेस्क पे और मैंने उसका पेन ले लिया केवल लिखने के लिए और लिख करके मैं वापस रख दूंगा, तो ये तो चोरी थोड़ी हुई। तो यहाँ पर वो अपने आप को इस तरीके से कन्विंस करने लग गया कि घुड़सवारी के लिए घोड़ा चुरा कर लाना चोरी नहीं है। चोरी जो है वो तो पैसों की चोरी या दूसरी चीज की चोरी जो है वो चोरी कहलाती है, ये चोरी नहीं है। फॉर ऑल I knew, जितना मैं जानता था, maybe it wasn't stealing at all, जितना मैं समझ सकता था, जितना मैं जानता था, मेरे हिसाब से ये किसी भी तरीके से चोरी नहीं थी। ऊपर क्या कह रहे हैं, it was true then he had stolen the horse. सच्ची बात है भाई, ये घोड़ा चुरा कर लाया। यहाँ पर वो कन्विंस था कि घोड़ा चोरी किया गया, लेकिन यहाँ आते आते क्या हो गया, चुराया थोड़ी है, केवल चलाने के लिए लेके आया है। ठीक है, तो ये चोरी से अलग है, चोरी नहीं है। If you were crazy about horses the way my cousin Murad and I were, अगर आप उसी तरीके से पागल होते या उसी तरीके से जुनून से, जोश से भरे हुए होते घोड़ों के बारे में जिस तरीके से मेरा कजन मुराद और मैं थे, it wasn't stealing, तो आपको पता चलता है कि ये चोरी नहीं थी। It wouldn't become stealing until we offer to sell the horse, यानी कि ये तब तक चोरी नहीं कहलाएगी जब तक हम लोग इस घोड़े को कहीं बेचने का प्रयास नहीं करते। विच ऑफ कोर्स, जो कि निसंदेह, I knew we would never do, जैसा कि मैं जानता था कि हम लोग ऐसा कभी भी या बिल्कुल भी नहीं करने वाले हैं, हम इस घोड़े को बेचने नहीं वाले हैं। Let me put on some clothes, चलो मुझे कुछ कपड़े पहन लेने दो। I said, मैंने कहा। All right he said but hurry, उसने कहा ठीक है पहन लो लेकिन फटाफट जल्दी पहन के आना। I leaped into my clothes, मैं अब कूदा तो क्या कहेंगे, मैं जाकर के फटाफट अपने कपड़े पकड़े और फटाफट से चेंज किया, फटाफट से अपने कपड़े जो घुड़सवारी से रिलेटेड हो सकते हैं वो मैंने पहन लिए। I jumped down to the yard from the window, और खिड़की से बाहर निकल के सीधा मैं जमीन पर जाकर कूदा। And leaped up on to the horse behind my cousin Murad, और उछल करके अपने कजन, अपने भाई मुराद के पीछे उसी घोड़े पर बैठ गया। यानी कि खिड़की के बाहर की तरफ जो है मुराद घोड़े पर ऑलरेडी बैठा हुआ है। ये भाई साहब उठे, कपड़े बदले, कपड़े बदल के खिड़की से बाहर कूदे, ज़मीन पर कूदे, वहाँ से उछल करके घोड़े की पीठ पर मुराद के पीछे जाकर के बैठ गए। That year we lived at the edge of town, यानी कि उस साल हम शहर के बाहरी क्षेत्र में अंतिम छोर पे रहते थे। ऑन वॉलनट एवेन्यू, और उस सड़क का नाम यानी कि स्ट्रीट का नाम जो था वो क्या था, वॉलनट एवेन्यू था। Behind our horse was the country, यानी कि हमारे घोड़े के पीछे की तरफ पूरा का पूरा जो है कंट्री वाइन यार्ड्स थे, ऑर्चार्ड्स थे और इरिगेशन डिचेस थे और कंट्री रोड्स थे, यानी कि देहात, देहात मतलब ग्रामीण, तो ग्रामीण क्षेत्र के अंगूर के बगीचे थे, ऑर्चार्ड्स यानी कि फलों के बगीचे थे, इरिगेशन डिचेस का मतलब सिंचाई के लिए बनाई जाने वाली नहरें, खाइयाँ, या आप इसे ये भी कह सकते हैं कि नहरें बोलते हैं एक शब्द है ना, नालियाँ बोल सकते हैं, खाइयाँ बोल सकते हैं या नहरें बोल सकते हैं। अपने यहाँ नहर बोला जाता है ज़्यादातर, तो नहर जो है वो भी पीछे की तरफ थी। एंड कंट्री रोड्स, और ग्रामीण क्षेत्र के कच्ची सड़कें जो है उधर पीछे की तरफ दिखाई दे रही थी, यानी कि वहाँ पर आसपास बाग बगीचे वाला क्षेत्र था जहाँ पर सिंचाई के लिए पानी की व्यवस्था भी थी और ग्रामीण क्षेत्र था, टाउन का यानी कि कस्बे का या शहर का क्षेत्र वो नहीं था, उससे थोड़ा सा भिन्न क्षेत्र था। In less than three minutes, तीन मिनट से भी कम समय में we were on Olive Avenue, हम ऑलिव एवेन्यू पर पहुंच गए थे। ऑलिव एवेन्यू भी एक सड़क का एक जगह का नाम है। And then the horse begin to trot, और उसके बाद में घोड़ा जो है वो धीरे धीरे डगमग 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 करके धीरे धीरे चलने लगा। The air was new and lovely to breathe, हवा बिल्कुल नए किस्म की लग रही थी और बहुत ही प्यारी लग रही थी सांस लेने में। The feel of the horse running was wonderful, और तेजी से भागने के बाद में उस दौड़े, उस घोड़े के तेजी से दौड़ने पर जो महसूस होता था, उत्तेजना, एक्साइटमेंट, एडवेंचर, वो बहुत ही शानदार था, लाजवाब था। My cousin Murad, who was considered one of the craziest members of our family, मेरा कजन मुराद जो है जिसे कि माना जाता था सबसे पागल, क्रेजीएस्ट का मतलब सबसे पागल किस्म का मेंबर जो था हमारे फैमिली का था, बिगेन टू सिंग, और उसने दौड़ते हुए घोड़े पर क्या किया, गाना गाना शुरू कर दिया। I mean he began to roar, I mean मतलब गाना तो नहीं, उसने दहाड़ना शुरू कर दिया, चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। कई लोग होते हैं जो हंसी मजाक मस्ती के टाइम पे या जब भी आप एंजॉय कर रहे होते हैं उस समय में गाना शुरू कर देते हैं। उनको लगता है वो बहुत अच्छा गा रहे हैं, बस फ़र्क ये होता है कि उनका गाना दूसरों के लिए प्रताड़ना होती है। तो उनके लिए तो वो गा रहे हैं और हमारे लिए क्या होता है कि जैसे वो रोर कर रहे हैं, चीख रहे, चिल्ला रहे हैं। तो यहाँ पर वो भी इसी तरीके से बताना चाह रहा है कि हमार, मेरा जो कज़न है मुराद, वो सबसे पागल किस्म का एक मेंबर है हमारी पूरी फैमिली का। और जब घोड़ा तेजी से भाग रहा था तो उसने गाना शुरू कर दिया। इनफैक्ट गाना तो नहीं, मेरे कहने का मतलब है उसने दहाड़ना या चिल्लाना उसने शुरू कर दिया। Every family has a crazy streak in it somewhere, यानी कि हर परिवार में एक विशेष किस्म का पागलपन वाला स्वभाव जो है वो कहीं ना कहीं उनमें होता है। And my cousin Murad was considered the natural descendant of the crazy streak in our tribe. और मेरा कजिन यानी मेरा भाई मुराद जो है उसे माना जाता है कि वो एक स्वाभाविक उत्तराधिकारी है या वंशज है या उस जो एक क्रेजी स्ट्रीक वाले जो कैरेक्टरिस्टिक लेने वाले या चारित्रिक विशेषता लेने वाले जो लोग हैं उनका वास्तविकता में, वास्तविकता में उत्तराधिकारी है। यानी कहते हैं ना कि जैसे गुस्से के बारे में कहा जाए कि क्रेजी स्ट्रीक होती है गुस्सा, कि परिवार में एक ना एक व्यक्ति जो है वो बहुत ज़्यादा गुस्सैल होता ही होता है। किसी के ताऊजी गुस्सैल थे, अब उनके ताऊजी के बेटे तो गुस्सैल नहीं है, लेकिन उनका कोई एक भतीजा गुस्सैल निकल जाएगा। फिर अब भतीजा गुस्सैल है तो ज़रूरी नहीं है उसका भाई या उसके बेटे ही गुस्सैल हो, हो सकता है उसके कोई दूसरे कज़न्स जो हैं उनका कोई लड़का है फिर वो गुस्सैल निकल जाएगा। तो इस तरीके से कहा जा रहा है कि जहाँ पर एक क्रेजी स्ट्रीक जो है वो दिखाई देती है और मेरा भाई जो है उनका वास्तविकता में नेचुरल यानी कि स्वाभाविक उत्तराधिकारी था इस क्रेजी स्ट्रीक का जो कि हमारे ट्राइब में, हमारे कबीले में पाई जाती है। और वो क्या है? गाना, चिल्लाना। Before him was our uncle Khusro, और उससे पहले इस तरह के क्रेजी जो थे वो कौन थे? हमारे अंकल थे जिनका नाम था खुसरो। उनका विशाल बड़ा सा एक सर था, एन एनर्मस मैन, बड़े और विशाल से आदमी थे, विथ अ पावरफुल हेड, जिनका बहुत ही ताकतवर या बहुत ही मजबूत उनका सर था, ऑफ ब्लैक हेयर, जिस पर काले बाल थे, एंड द लार्जेस्ट मुस्टैच, और उनकी बड़ी बड़ी मूछें थी, इन द सैन हेक्विन, और वो कहाँ रहते थे? सैन हेक्विन वैली के अंदर रहते थे। अ मैन सो फ्यूरियस, एक ऐसा इंसान जो बहुत ही ज़्यादा क्रोधित होने वाला, बहुत ही ज़्यादा गुस्सैल प्रवृत्ति का इंसान था। इन टेम्पर, यानी कि स्वभाव में बहुत ही ज़्यादा गुस्सैल थे, आप कह सकते हैं शॉर्ट टेम्पर थे, बहुत जल्दी किसी भी बात पर गुस्सा हो जाने वाले व्यक्ति वो थे। सो इरिटेबल, हमेशा बहुत ही ज़्यादा चिड़चिड़े रहने वाले। सो इम्पेशेंट, बहुत ही ज़्यादा अधीर। अधीर का मतलब होता है जिसमें बिल्कुल भी धीरज या धैर्य नहीं होता, पेशेंस जिसमें बिल्कुल भी नहीं होते, इस तरह के वो व्यक्ति थे। इम्पेशेंट थे, अधीर थे, बात बात पे बहुत जल्दी चिढ़ जाते थे या गुस्सा कर जाते थे। That he stopped anyone from talking by roaring, यानी कोई भी अगर बात कर रहा होता था तो केवल दहाड़ के ही या केवल रोर करके ही वो उसको बात करने से रोक देते थे। It is no harm, pay no attention to it, और इससे कोई नुकसान नहीं होता था उन्हें और कोई भी इस चीज पर ध्यान नहीं देता था। Pay no attention to it. That was all, बस इतना ही। No matter what anybody happen to be talking about, इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता था कि कोई भी व्यक्ति किस बारे में बात कर रहा है। यानी कि कोई भी व्यक्ति किसी बारे में बात कर रहा होता तो अंकल आकर के हम्म क्यों, खत्म का, कोई कुछ नहीं बोल रहा, सब चुप हैं। कितनी जरूरी बात चल रही हो, किसी मुद्दे पर डिस्कशन चल रहा हो, बस उनका इतना कहना ही बहुत होता था, उससे आगे कोई मतलब नहीं रखता था। Happen to be talking, once it was his own son Arak running eight blocks to the barber shop where his father was having his mustache trimmed to tell him their house was on fire. एक बार की बात है, ये उनका खुद का बेटा था एराक, जो कि आठ ब्लॉक दूर से, यानी कि आठ जहां पर गलियां थी वहां से दौड़ता हुआ उनके पास बार्बर की शॉप पर जा रहा था, एक नाई की दुकान पर जा रहा था। Where his father was having his moustache trimmed, जहां उसके पिता जो है वो अपनी मूछें कटवा रहे थे, कटवा रहे थे मतलब सेट करवा रहे थे, छोटी करवा रहे थे, ट्रिम काट के ठीक से करना। टू टेल हिम, उन्हें बताने के लिए, their house was on fire, कि उनके घर में आग लग गई है, तो ये बताने के लिए वो वहां पर जा रहा था। This man, ये आदमी जो है Khusro, sat up in the chair, वो कुर्सी पे जहां पे ऐसे लेट करके बैठे हुए थे, सीधे हो गए चेयर में, एंड रोर, और उन्होंने जोर से चिल्लाकर कहा, it is no harm, pay no attention to it, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ध्यान मत दो। यानी उनके खुद के घर में आग लग गई और वो कह रहा है इट इज नो हार्म, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, pay no attention to it, इस पर कोई ध्यान मत दो। द बार्बर सेड, और जो नाई था वहां उसने बेचारे ने कहा, but the boy says your house is on fire, लेकिन ये बच्चा कह रहा है कि तुम्हारे घर में आग लग गई है। सो खुसरो रोड, तो खुसरो ने चिल्ला के कहा, इनफ, हाँ ठीक है, it is no harms I say, मैं कह रहा हूं ना कुछ नहीं हुआ, बस कुछ नहीं हुआ, छोड़ो। My cousin Murad was considered the natural descendant of this man, और ये जो हमारे खुसरो अंकल थे, मेरा भाई जो मुराद है, बिल्कुल इनकी टू कॉपी माना जाता है कि भैया उनमें जो गुण थे वो के वो गुण इसमें है। ऑल दो जबकि मुराद फादर, मुराद के जो फादर थे जिनका नाम था जोराब, जोराब जो है who was practical and nothing else, यानी कि बहुत ही प्रैक्टिकल आदमी थे, बहुत ही सभ्य किस्म के इंसान, सोच समझ के तरीके से जो बात होनी चाहिए करने वाले व्यक्ति थे। उसके अलावा उनमें ऐसा कोई भी कैरेक्टरिस्टिक नहीं था जैसा मुराद में या जैसा अंकल खुसरो में देखने को मिलता था। That's how it was in our tribe, और इसी तरीके से चीज़ें जो है हमारे कबीले में होती हैं कि व्यवहार का वंशज जो है वो आपका वास्तविक वंशज हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। हो सकता है आप बहुत गुस्सैल आदमी हो, आपके बेटे पोते सब बहुत शांत प्रवृत्ति के हों, लेकिन आपके ही कबीले में, आपके ही खानदान में कोई ना कोई और दूसरा वैसा पैदा हो जाएगा जो आपकी कमी आपके जाने के बाद पूरी करता रहेगा। A man could be the father of his son's flesh, एक ऐसा आदमी भी हो सकता है जो अपने खुद के पुत्र का पिता हो, बाय फ्लैश, सन्स फ्लैश यानी कि उसका खुद का अंग हो, हिस्सा हो, but that did not mean that he was also the father of his spirit. लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो उसके जोश का, स्पिरिट का या उसकी आत्मा यानी आंतरिक रूप से वह कैसा व्यक्ति है उसका भी वही पिता हो। यानी कि जो बात मैंने अभी कही कि ज़रूरी नहीं है कि ऐसे कैरेक्टरिस्टिक आप में है तो आपके बेटे में भी दिखाई दे, ऐसा ज़रूरी नहीं है। हाँ, खून के तौर पर वो आपका बेटा हो सकता है, लेकिन स्पिरिट के तौर पर यानी कि आंतरिक रूप से वह कैसा व्यक्ति है या व्यक्तित्व के रूप में वह बिल्कुल अपने पिता पर जाए, ऐसा आवश्यक नहीं है। The distribution of the various kinds of spirit in our tribe had been formed then beginning capricious and vagrant, यानी कि अलग-अलग तरीके का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, जिस तरीके से चरित्र का विभाजन किया जा रहा है, वेरियस काइंड ऑफ स्पिरिट, अलग-अलग तरीके के व्यवहार का, ऑफ आवर ट्राइब, हमारे कबीले का, had been from then beginning capricious and vagrant, यानी कि उसकी शुरुआत जो होती है वो सनकीपन से होती है और आवारापन से होती है। यानी अधिकांशतः आप देखोगे कि हमारे कबीले में आपको किस तरीके के लोग ज़्यादा दिखाई देंगे, या तो कैस्पिशियंस, सॉरी कैप्रिशियस टाइप के दिखाई देंगे, या तो सनकी होंगे, या फिर वो कैसे दिखाई देंगे, वैग्रेंट होंगे, आवारा किस्म के लोग जो हैं। इस तरीके के जो कैरेक्टरिस्टिक हैं वो हमारे कबीले में कई बार कुछ लोगों में दिखाई देते हैं। We road, हम लोग, रोड का मतलब क्या है, राइड की पास्ट फॉर्म है, यानी कि हम लोग घुड़सवारी कर रहे थे। And my cousin Murad sang, और मेरा भाई मुराद जो है वो गाना गा रहा था। फॉर ऑल, सभी के लिए। Anybody knew we were still in the old country where at least according to some of our neighbours we belonged, यानी कि फॉर ऑल एनीबडी न्यू, यानी कि जितने भी लोग जो जानते थे, we were still in the old country, हम अभी भी पुराने ही अपने गांव में थे, वेयर जहां, at least according to some of our neighbours we belonged, यानी कि हमारे कुछ पड़ोसियों के हिसाब से हम जहां से बिलोंग करते थे हम अभी भी वहीं थे।
We let the horse run as long as it felt like running, और हमने उस घोड़े को उस तरह से दौड़ने दिया, उस दिशा में दौड़ने दिया, बिना सोचे समझे, जिस भी तरफ जितना भी तेज जितनी भी दूरी तक वो जाना चाहता है या दौड़ना चाहता है। एट लास्ट, और अंत में, माय कजन मुराद सेड, मेरे कजन जो है मुराद, उन्होंने मुझसे कहा, गेट डाउन, नीचे उतर जाओ, I want to ride alone, अब मैं अकेला ही घुड़सवारी करना चाहता हूं, अब मैं अकेला ही इस घोड़े को दौड़ाना चाहता हूं। यानी कि बहुत देर तक इधर उधर दौड़ते रहे, उसके बाद में एक जगह घोड़ा रोक करके मुराद जो है अपने भाई से कहता है तुम नीचे उतर जाओ, आराम से कहता है, और मैं अब घुड़सवारी थोड़ी देर करना चाहता हूँ, अकेले करना चाहता हूँ। इस तरीके से वो यहाँ पर कहता है। Will you let me ride alone, I asked, मैंने पूछा क्या तुम मुझे भी अकेले इसे चलाने दोगे? That is up to the horse, और उसने क्या कहा, ये तो घोड़े पर निर्भर करेगा भैया, मैं क्या चलाने दूंगा, ये तो घोड़े पर निर्भर करेगा। माय कजन सेड, मेरे कजन ने कहा, गेट डाउन, नीचे उतरो। The horse will let me ride, I said, मैंने कहा कि घोड़ा तो मुझे घुड़सवारी करने देगा, घोड़ा थोड़ी मना करेगा। We shall see, हम देखेंगे। He said, उसने कहा, don't forget that I have a way with a horse, ये मत भूलो कि मेरा एक तरीका है घुड़सवारी करने का, यानी मेरा और घोड़े की एक बीच में ट्यूनिंग बैठ चुकी है, आपसी समझ बैठ चुकी है कि किस तरीके से उसे राइड करना है और कैसे राइड नहीं करना है, ये बात तुम भूलना मत। वेल I said, खैर मैंने कहा, anyway you have with a way I will also, यानी कि कोई भी संबंध या कोई भी तरीका तुम्हारा हो घोड़े के साथ, मेरा भी हो जाएगा। I also have, यानी कि मेरा भी वही तरीका होगा या मैं भी अपना तरीका घोड़े के साथ बना लूंगा जिससे मैं घुड़सवारी कर सकूं। For the sake of your safety, केवल और केवल तुम्हारी सुरक्षा के लिए, he said, मैं जो कह रहा था मैं इसलिए कह रहा था तुम्हारी सुरक्षा के लिए, क्योंकि मैं तो घोड़ा कैसे चलाना है मैं तो जानता हूं, लेकिन तुम आज पहली बार ही घोड़े पे बैठे हो, तुम्हें घुड़सवारी नहीं आती, इसलिए तुम्हारी सुरक्षा के लिए मैं ये कह रहा था। He said let us hope so, चलो उम्मीद करते हैं कि जैसे मेरा एक तरीका बन गया है घोड़े के साथ अच्छी घुड़सवारी करने का, तुम्हारा भी बन जाए, ऐसी उम्मीद करते हैं। गेट डाउन, चलो अब नीचे उतरो। ऑल राइट I said, ठीक है मैंने कहा, but remember you have got to let me try to ride alone, लेकिन याद रखना, ठीक है मैं नीचे उतर रहा हूं, बट याद रखना कि तुम्हें मुझे ट्राई करने देना होगा, तुम्हें मुझे प्रयास या कोशिश करने देनी होगी कि मैं अकेला जाकर के भी घुड़सवारी करके आ जाऊं। I got down, मैं नीचे उतरा, and my cousin Murad kicked his heel, और मेरा कजन जो मुराद है उसने एड़ी से उस घोड़े पर मारा, इनटू द हॉर्स, उस हॉर्स में, एंड शाउटेड, और चीखते हुए कहा, वजायर रन, दौड़ो, तेजी से दौड़ो। The horse stood on its hind legs, snorted And burst into a fury of speed. और पहले घोड़ा जो है बिल्कुल सीधा अपने पैरों पर खड़ा था, फिर एकदम से तेजी से आगे बढ़ते हुए, फुफकारते हुए वो एक बहुत ही तेजी से गति में, गति उसने पकड़ ली और गति के साथ दौड़ने लगा। That was the loveliest thing I had ever seen. और ये आज तक की मैंने जितनी भी चीज़ें देखी थी उनमें सबसे प्यारी या सबसे लवली चीज़ थी कि पहले घोड़ा खड़ा था, उसने पकड़ी उसकी रस्सी, एड़ी मारी और उसे रन भागने के लिए कहा। अचानक से खड़ा, पहले सीधा खड़ा था, फिर हल्का सा ऊपर की तरफ हुआ और तेजी से भागते हुए आगे निकल गया। आज तक मैंने अपने जीवन में जितने दृश्य देखे थे उनमें से सबसे लाजवाब, सबसे शानदार दृश्य यही था। सो गाइज, आज के लिए हमारा चैप्टर तो यहीं तक है। मुझे शायद लगा कि आप लोग और आगे के लिए प्रिपेयर करेंगे कि आगे और ज़्यादा होना चाहिए था थोड़ा सा, लेकिन मैं आज के लिए इतना ही चैप्टर लेकर के आया हूँ। पढ़ाने में मुझे भी इतना एक्साइटमेंट फील हो रहा है, मैं भी इस चैप्टर को इस तरीके से एंजॉय कर रहा हूँ कि मैंने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। हालांकि पोर्शंस तो मैंने ही किए हैं, लेकिन मुझे लगा नहीं था कि अभी आ जाएगा, मतलब थोड़ा सा और, थोड़ा सा और पढ़ लेते तो शायद मज़ा आता। चलिए गाइज, तो आज के लिए इतना ही। आई होप आप सभी लोगों ने चैप्टर को एंजॉय किया होगा। सेकंड पार्ट को भी हम इसी तरीके से मस्ती से पढ़ेंगे और एंजॉय करेंगे। Till that take care of yourself, अपना ध्यान रखिए और I will see you soon. और आपने कभी अगर ऐसा एक्सपीरियंस लिया हो, कभी घुड़सवारी की हो या घर वाले सो रहे हैं, आपको बाइक वगैरह चलाना अलाउ नहीं है और अपने घर वालों की चुपके से चाबी निकाल करके बाइक चलाई हो या किसी ने साइकिल चलाई हो, इस तरह का एक्सपीरियंस अगर लाइफ में कभी आपने किया है तो हमारे साथ Share कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you very much, I will see you soon, bye bye, take care.